नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई चल रही है कि नहीं चल रही है? <laughs> कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आप मेहनत मेहनत कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है? क्योंकि देखो पाँच महीना बचा है मुश्किल से। कौन किसके लिए पाँच महीना बचा है? 2022 खत्म होने में, ठीक? तो कम से कम 2023 में हम ये तो कहलाएं कि हाँ हमने जो सपना देखा था हमने उसको पूरा किया। तो रगड़ दो पाँच महीने एकदम जोश के साथ, ताकि 2023 एक नए उम्मीद के साथ और एक नए जज्बे के साथ हम जो लक्ष्य सोचे हैं उसको हासिल करके वहां पर पहुंच जाएं, ठीक है? तो समय कम है और मेहनत बहुत तेज करनी है, ठीक है? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं <clears throat> SI का सेशन चल रहा है और इसमें मैं आपको संविधान पढ़ा रहा हूँ, संविधान बता रहा हूँ। तो इसमें हमने लगभग लेसन मतलब पार्ट फाइव तक हमने कंप्लीट कर चुका है। पार्ट फाइव के बाद हम पढ़ेंगे संविधान के भाग छः और भाग संविधान के भाग सात को। सात को तो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि सात तो खत्म है, तो संविधान के भाग छः और भाग आठ को आज हम लोग देखेंगे। इससे रिलेटेड क्या आर्टिकल्स हैं उसको पहले देखा जाएगा, उसके बाद फिर हम इसके एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। क्लियर है? ठीक, किसी को किसी प्रकार का कोई डाउट तो नहीं है मेरे ख्याल से। और अभी तक जो वीडियो बना है <clears throat> उसमें अगर आपको किसी प्रकार का कोई भी अगर फिर भी नहीं समझ में आ रहा है या किसी प्रकार का कोई आपको डाउट हो रहा है तो मुझे कमेंट्स बॉक्स पर ज़रूर बताएं। क्लियर है? ठीक है, तो चलो शुरुआत करते हैं अपन भाग छः से संबंधित आर्टिकल्स। पहले तो भाग भाग छः में क्या है इसको देख लेते हैं, उसके बाद फिर भाग आठ में क्या है इसको देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग उसके आर्टिकल करेंगे, ठीक है? तो चलो शुरुआत करते हैं। मगर शुरुआत करने से पहले आप सभी जानते हैं मेरा एक जोरदार पंच है। पंच मतलब मुक्का नहीं ना, पंच मतलब एक जोरदार डायलॉग, और वो डायलॉग क्या है? आर या पार, पैदल या कार, ठीक है? चलो देख लेते हैं अपन कि अपन को क्या पढ़ना है इसमें। तो भाग छः है, तो भाग छः में हमको देखना है राज्य के बारे में पढ़ना है, आर्टिकल 153 से आर्टिकल 237 तक। इसके बाद भाग आठ, भाग आठ हमको देखना है संघ राज्य क्षेत्र, इसमें आर्टिकल 239 से आर्टिकल 242 तक है। भाग सात नहीं है क्योंकि वो आर्टिकल 238 है और उसको निरसन मतलब समाप्त कर दिया गया है, तो केवल नाम याद रखना है उसको, ठीक है। भाग सात समाप्त है, वो आर्टिकल 238 में है, बाकी उसको पढ़ना नहीं है हमको। क्लियर है? चलो अब देख लेते हैं अपन को। देखो 153 से 237 तक आर्टिकल्स एंड 239 से 242 तक आर्टिकल्स। इसमें सिर्फ मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स बता रहा हूं जहां से क्वेश्चन हमेशा आते हैं, ठीक है। उसको याद करना है और उसको पढ़ते हुए चलना है, फिर उसके बाद हम लोग उसके एमसीक्यू देखेंगे। क्लियर? चलो तो पहला हमारा आर्टिकल 153। तो 153 क्या बोलता है? आर्टिकल 153 बोलता है राज्य के बारे में। कौन से राज्य, ए सॉरी राज्य बोल रहा हूं, राज्यपाल के बारे में।
कि राज्य के लिए क्या होगा, एक राज्यपाल होगा। कहां के लिए? राज्यों के लिए एक राज्यपाल होगा, ये आर्टिकल 153 बोलता है। उसके बाद आर्टिकल 153 बोल, 154 बोलता है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होगी? राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी। ठीक, देखो अगर भाग पांच अच्छे से समझ में आया है ना तो भाग छह आराम से बन जाएगा। सेम है, सिर्फ अंतर किसका है, नाम का है। सेंट्रल में अगर राष्ट्रपति है कार्यपालिका प्रमुख, ठीक, या समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में है तो राज्य में राज्यपाल में आ जाएगा। सेंटर में अगर राज्य राष्ट्रपति नाम मात्र की कार्यपालिका प्रमुख है तो राज्य में कौन हो जाएगा, नाम मात्र की कार्यपालिका प्रमुख राज्यपाल हो जाएगा। सेंटर में मुख्य रूप से मेन काम करता कौन है, प्रधानमंत्री है, तो राज्य में कौन हो जाएगा, मुख्यमंत्री हो जाएगा। सब सेम है, काम सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस आता है, थोड़े से पावर को लेकर के और थोड़े से अधिकार को लेकर के थोड़ा सा अंतर आता है, बाकी कोई अंतर नहीं है। अगर भाग पांच अच्छे से समझ में आ गया है आपसे, वो पूरा बन जा रहा है, तो भाग छह में सिर्फ आर्टिकल रटना है और कुछ नहीं, एकदम इजी वे में। क्लियर है? ठीक, तो देखते चलिए। तो 153 राज्य के लिए एक राज्यपाल, 154 राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित, 155 राज्यपाल की नियुक्ति। तो राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? राज्यपाल की नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति। ध्यान देना, इसका कोई चुनाव उनाव नहीं होता, ठीक है। इसकी नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति करेगा। क्लियर है? ठीक, उसके बाद <clears throat> 156 राज्यपाल की पदावधि कब तक रहेगा? तो देखो वैसे सामान्यतः तो इसका कार्यकाल रहेगा पांच साल, ठीक, मगर ये निश्चित नहीं होता, जरूरी नहीं होता कि हर राज्यपाल अपने कार्यकाल पूरा करे, ठीक। केंद्र सरकार क्या करेगी, मान लीजिए अभी छत्तीसगढ़ की राज्यपाल है उइके, अनुसुईया उइके हैं, अब पता चला केंद्र सरकार क्या की कि दो साल ये वो यहाँ पर राज्यपाल रही, उसके बाद उनका ट्रांसफर कर दिया तो वो कहीं और की राज्यपाल बन गई। तो राज्यपाल के लिए पांच साल जरूर कहा गया, मगर ये निश्चित नहीं है कि हाँ वो कंफर्म एक बार अगर उस राज्य में अपॉइंट हो गया तो पांच साल पूरा ही करेगा, ये कोई जरूरी नहीं है, ठीक है। इसी कारण राज्यपाल को क्या बोलते हैं, केंद्र सरकार का एजेंट के रूप में क्या किया जाता है, उसको कहा जाता है, वो एक एजेंट के रूप में रहता है, ठीक, और केंद्र और राज्य के बीच संबंध स्थापित करता है वो। <clears throat> क्लियर है? ठीक है। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल 157, तो आर्टिकल 157 बोलता है राज्यपाल के लिए निहरताएं मतलब उसके लिए क्या योग्यता है, तो सब कुछ सेम है, वही भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात यह है, देखो पहले बोल देता हूं मैं कि भारत का नागरिक होना चाहिए, लाभ के पद पर ना होना चाहिए, ये दो बातें तो कंफर्म है। एक बातें हैं कि अगर किसी व्यक्ति को किसी राज्य का राज्यपाल बनाया जा रहा है तो ये जरूरी नहीं है कि वह व्यक्ति उसी राज्य का निवासी हो, ये कोई कंपलसरी नहीं है, ठीक, क्लियर। <clears throat> तो ये कोई निश्चित नहीं है, मगर हाँ इसके लिए ये जरूरी है कि वो लाभ के पद पर ना हो, भारत का नागरिक ना हो। और उम्र, तो उम्र तो सेम मैंने कहा ना कि अगर राष्ट्रपति मतलब भाग पांच अपने अच्छे से पढ़ा है तो भाग छह आराम से बन जाएगा, तो इसके लिए भी उम्र सीमा कितनी है, 35 वर्ष, ठीक, कितना, 35 वर्ष या उससे अधिक, क्लियर है, ठीक। उसके बाद 158 <clears throat> राज्यपाल के लिए शर्तें, जो शर्तें रखी गई हैं वो उसको पूरा करे। फिर उसके बाद 159 राज्यपाल का शपथ, तो राज्यपाल को शपथ कौन दिलाएगा, उस राज्य के हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। कौन शपथ दिलाएगा, उस राज्य के हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, क्लियर। और भारत के राष्ट्रपति को कौन शपथ दिलाता है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, ठीक है। उसके बाद आर्टिकल <clears throat> 159 हो गया, राज्य आ, क्या नाम है, राज्यपाल का शपथ। फिर 163, तो जैसे आर्टिकल 74, आर्टिकल 74 क्या बोला, आर्टिकल 74 बोलता है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा। वैसे ही आर्टिकल 163 बोलता है कि राज्यपाल को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए क्या होगा, एक मंत्री परिषद होगा, मतलब राज्य के मंत्री परिषद के बारे में बात करता है ये आर्टिकल 163। थोड़ा सा गर्मी लग रहा है, पता नहीं अचानक से कभी कभी गर्मी लगने लग जाता है, एसी भी तो काम नहीं कर रहा, छोड़ो गर्मी में ही पढ़ाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, पढ़ने से मतलब है, आदमी ट्यूबलाइट के नीचे मतलब स्ट्रीट लाइट के नीचे भी बैठ के पढ़ लेता है, पढ़ना रहता है तो, क्लियर है। तो आर्टिकल 163 क्या बोलता है, राज्यपाल को कार्यों में सहायता देने के लिए एक मंत्री परिषद होगा। उसके बाद आर्टिकल 164, 164 बोलता है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति, जैसे आर्टिकल 75(3 बोलता है ना कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति, वैसी आर्टिकल 164 मुख्यमंत्री की नियुक्ति और उसके साथ साथ अन्य मंत्रियों की भी नियुक्ति के बारे में बात करता है, ठीक है, क्लियर। तो 164। उसके बाद <clears throat> आर्टिकल, अब देखो 164 में मुख्यमंत्री की नियुक्ति है, तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति के लिए कोई कैटेगरी नहीं है, ठीक, बस ये है कि उसको चाहे वो राज्यसभा हो चाहे लोकसभा हो, किसी भी एक सदन का सदस्य होना जरूरी है, क्लियर है, भारत का नागरिक होना जरूरी है। अब उसकी उम्र सीमा क्या रखी गई है कि अगर किसी व्यक्ति को भारत का प्रधानमंत्री बनना है तो उसको कम से कम 25 वर्ष होना चाहिए, तो वैसे ही राज्य के मुख्यमंत्री के लिए भी है कि या तो विधान परिषद या तो विधानसभा का सदस्य हो, दूसरा <clears throat> उसकी उम्र सीमा 25 वर्ष या उससे अधिक हो। सेम वही है, बोला ना, नाम बस अंतर है, नाम में अंतर है बस, बाकी काम सेम। ठीक, वो सेंट्रल लेवल पे करेगा और ये स्टेट लेवल पे करेगा। क्लियर है। फिर उसके बाद आर्टिकल 165, तो आर्टिकल 76 क्या है? आर्टिकल 76 है आपका अटॉर्नी जनरल के बारे में है, महाधि महान्यायवादी के बारे में। तो वैसे ही आर्टिकल 165 किसके बारे में है? महाधिवक्ता के बारे में। अटॉर्नी जनरल को भारत सरकार का वकील बोलते हैं, ठीक, वैसे ही महाधिवक्ता को राज्य सरकार का वकील बोलते हैं। सब कुछ वैसे ही, ठीक है, उसका भी कोई कार्यकाल निश्चित नहीं, इसका भी कोई कार्यकाल निश्चित नहीं। महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति, तो इसकी नियुक्ति राज्यपाल। क्लियर। महान्यायवादी विधान संसद में किसी भी बैठक में भाग ले सकता है, बोल सकता है, वैसे ये भी राज्य के किसी भी विधान मतलब राज्य के विधानसभाओं में बैठ सकता है, बोल सकता है, मगर मतदान नहीं कर सकता। सब कुछ सेम, सिर्फ नाम में अंतर। क्लियर, ठीक है। तो इसको राज्य सरकार का वकील कहते हैं, किसको? महाधिवक्ता को, आर्टिकल 165। उसके बाद आर्टिकल 168, तो आर्टिकल 168 किसके बारे में बोलता है? विधानमंडल। जैसे आर्टिकल कौन सा <clears throat> भूल गया मैं, आर्टिकल 79, आर्टिकल 79 बोलता है संसद, तो संसद में कौन कौन आता है? संसद में राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा। वैसे ही विधानमंडल है, तो विधानमंडल में कौन कौन आ जाएगा? राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद। ठीक, ये तीनों मिलकर के क्या बनाएंगे? विधानमंडल बनाएंगे। क्लियर है। और एक बात और, यहां पर कोई जरूरी नहीं है कि जैसे राज्यसभा का होना कंपलसरी है, राज्यसभा कंपलसरी है, वैसी कोई जरूरी नहीं है कि राज्यों में भी विधान परिषद हो। वो राज्यों पे छोड़ दिया गया कि वो उसको अपनाए या ना अपनाए। अगर राज्य, किसी राज्य में विधान परिषद नहीं है तो राज्यपाल और विधानसभा ये दोनों को मिला करके ही विधानमंडल बना जाए, मतलब कहलाएगा वो। ठीक, इसमें किसी प्रकार का डाउट नहीं करना है कि अगर मान लीजिए छत्तीसगढ़, जैसे छत्तीसगढ़ है तो छत्तीसगढ़ में विधान परिषद नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब ये नहीं कि हम विधानमंडल नहीं बोलेंगे, बोलेंगे। क्लियर है, ठीक, कैसे बोलेंगे कि राज्यपाल और विधानसभा को मिला करके बोलेंगे। ओके, ठीक, तो आर्टिकल 168 <clears throat> उसके बाद आर्टिकल 170 तो विधानसभा के बारे में बात करता है, ठीक है, क्लियर, ओके। फिर उसके बाद आर्टिकल 171 तो ये विधान परिषद के बारे में बात करता है।
जैसे सेंट्रल में राज्यसभा अपर हाउस होता है, वैसे ही स्टेट में विधान परिषद अपर हाउस हो गया। जैसे सेंटर में लोकसभा लोअर हाउस होता है, वैसे ही राज्यों में विधानसभा क्या हो जाएगा, लोअर हाउस हो जाएगा। विधान परिषद अपर हाउस हो गया और विधानसभा लोअर हाउस हो गया। ठीक है, क्लियर है। उसके बाद 171 हो गया। उसके बाद आर्टिकल 174, तो 174 क्या बोलता है, राज्यपाल के द्वारा, ठीक, वो विधानसभा का सत्र बुलाना, सत्रावसान करना, आर्टिकल 174, ठीक, कि राज्यपाल का राज्य विधानसभा का सत्र बुलाना और उसका सत्रावसान करना, ये आर्टिकल 174 बोलता है। उसके बाद आर्टिकल 175, 175 बोलता है राज्यपाल का अभिभाषण। जैसे राष्ट्रपति का अभिभाषण है ना आर्टिकल 87, वैसे ही राज्यपाल का अभिभाषण आर्टिकल 175, क्लियर है। उसके बाद आर्टिकल 199, तो जैसे भारत में <clears throat> आर्टिकल 110, आर्टिकल 110 क्या है, आपका धन विधेयक है, वैसे ही 199 क्या है, राज्य का धन विधेयक। यहां पर भी राज्य के धन विधेयक के संबंध में सेम वैसे ही है जैसे सेंट्रल में है, सब कुछ सेम है, बोल रहा हूं ना, सब कुछ सेम है, केवल नाम में अंतर है, ठीक है, और आर्टिकल में अंतर है, बाकी सब चीज एक, ठीक है, ओके। तो 199 किससे रिलेटेड है, राज्य का धन विधेयक है। उसके बाद आर्टिकल 200, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है ये, ये कई बार पूछ चुका है, cgpsc मेंस में भी आ चुका है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। यही एकमात्र ऐसा आर्टिकल है जिसके तहत राज्यपाल की विधायी शक्ति राष्ट्रपति से थोड़ा सा ज्यादा हो जाती है। कैसे? आर्टिकल 200 बोलता है कि राज्य विधानसभा के द्वारा पारित किए गए किसी विधेयक को जब राज्यपाल के पास भेजा जाता है हस्ताक्षर के लिए, ठीक, तो राज्यपाल उसको एक बार लौटा सकता है, क्लियर है। उसके पश्चात अगर राज्य विधानसभा बिना उस विधेयक में संशोधन किए दोबारा राज्यपाल के पास वो विधेयक भेजते हैं, तो ये जरूरी नहीं है कि राज्यपाल उस पर हस्ताक्षर करे या अपनी अनुमति प्रदान करे। थोड़ा सा बैक चलो राष्ट्रपति के पास। अब राष्ट्रपति अगर संसद किसी विधेयक पर, मतलब किसी विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजती है हस्ताक्षर करने के लिए, तो राष्ट्रपति उसको एक बार वापस भेज सकता है। ठीक है, अब जब भेजा है संसद के पास राष्ट्रपति उस विधेयक को, तो संसद उसमें बिना, ठीक, मतलब लोकसभा राज्यसभा बिना उसमें संशोधन किए राष्ट्रपति के पास अगर भेजते हैं दोबारा, तो राष्ट्रपति को उस पर साइन करना, अपना अनुमति देना अनिवार्य है। दोबारा वो मना नहीं कर सकता। मगर राज्यपाल, राज्यपाल दोबारा मना कर सकता है। वो ये बोल सकता है कि मैं इस विधेयक पर पहले राष्ट्रपति से चर्चा कर लूं, उसके बाद अनुमति दूंगा। तो यहां पर विधेयकों से संबंधित, विधेयकों की वापसी से संबंधित, उनकी अनुमति देने से संबंधित अधिकार राज्यपाल के पास ज्यादा है राष्ट्रपति के कंपेयर में, और इसी कारण राज्यपाल थोड़ा सा पावरफुल हो जाता है विधायकी, मतलब विधायकी शक्ति के आधार पर, किस पर? राष्ट्रपति से। क्लियर है? ठीक है, ओके। तो आर्टिकल 200 क्या बोलता है? राज्यपाल के द्वारा किसी विधेयक को राष्ट्रपति के लिए संरक्षित रखना। ठीक, यही उसको पावरफुल बनाता है थोड़ा सा राष्ट्रपति के कंपेयर में। ओके, उसके बाद 200 में रखा, संरक्षित रखा, और उसके बाद 201 में क्या किया? 201 में वो विधेयक को राष्ट्रपति को भेज दिया। तो 201 राष्ट्रपति के पास भेजना, ठीक, किसी भी विधेयक को राष्ट्रपति के पास क्या करना? भेजना। ओके, क्लियर है। उसके बाद आर्टिकल 202, तो 202 बोलता है जैसे आर्टिकल 112, आर्टिकल 112 क्या है? वार्षिक वित्तीय विवरण है। वैसे ही आर्टिकल 202 राज्य का वार्षिक वित्तीय विवरण है। ठीक, आर्टिकल 202 राज्य का वार्षिक वित्तीय विवरण है। ठीक है, बहुत फंसता है ये तार पैर में। ठीक, आर्टिकल 202 क्या है? राज्य का वार्षिक वित्तीय विवरण है। चलो, उसके बाद 206, 206 बोलता है लेखानुदान।
गड़बड़ हो गई। ठीक, 206 क्या बोलता है? लेखानुदान। जैसे 116 नंबर का आर्टिकल बोलता है, ठीक, क्या बोलता है लेखानुदान के बारे में, वैसे ही 206 नंबर का आर्टिकल लेखानुदान के बारे में बोलता है। तो लेखानुदान मैं आपको बता चुका हूं पिछली क्लास में क्या बताया था लेखानुदान के बारे में कि जब बजट सत्र चल रहा हो और किसी आवश्यक कार्य के लिए धन की जरूरत हो तो उस समय संचित निधि से पैसा निकालने के लिए जो प्रस्ताव या विधेयक या जो अनुदान पेश किया जाता है उसी को ही कहा जाता है लेखानुदान। मगर वो कब पेश करेंगे? बजट सत्र के दौरान अति आवश्यक कार्य के लिए। ठीक है, ओके। तो आर्टिकल 206 राज्य का लेखानुदान। उसके बाद आर्टिकल 214 हाई कोर्ट के बारे में बोलता है, राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा। ठीक, उसके बाद आर्टिकल 215 ये बोलता है हाई कोर्ट का अभिलेख न्यायालय। आप लोग मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि वर्तमान में कितने हाई कोर्ट हैं भारत में। ठीक, इसका आंसर आप लोग देंगे मुझे कमेंट्स में बताएंगे कि वर्तमान में भारत में कितने हाई कोर्ट हैं, कितने राज्यों में हाई कोर्ट है बताएंगे। ठीक है, क्लियर, ओके। 215 हो गया, अभिलेख न्यायालय बता चुका हूं मैं, जैसे वहां पर बताया था। ओके, आर्टिकल 129 बताया था वहां पर सुप्रीम कोर्ट का अभिलेख न्यायालय, वैसे ही राज्य का अभिलेख न्यायालय होगा आर्टिकल 215। उसके बाद आर्टिकल 216 हाई कोर्ट की स्थापना। ठीक है, ये आंसर आप लोग मुझे बताएंगे कि वर्तमान में कितने राज्यों में हाई कोर्ट है। ठीक है, या भारत में कितने हाई कोर्ट हैं बताएंगे। ठीक है, अब हाई कोर्ट की स्थापना, तो हाई कोर्ट के जो जज होते हैं उनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश की, मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर या उसके परामर्श पर। ठीक है, क्लियर। हाई कोर्ट के जज को, मतलब हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनको शपथ कौन दिलाता है? उनको शपथ दिलाएगा राज्यपाल दिलाएगा। ठीक, ओके, इतना याद रखना है। उसके बाद आर्टिकल 226, जैसे आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 के तहत क्या था? संवैधानिक उपचार का अधिकार। तो उसके तहत यह कहा गया था कि पांच प्रकार के रीत जारी करता है कौन? सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, मौलिक अधिकारों के संरक्षण के लिए। वैसे ही आर्टिकल 226, आर्टिकल 226 के तहत हाई कोर्ट पांच प्रकार के रीत जारी करता है। कितने प्रकार के? हाई कोर्ट पांच प्रकार के रीट जारी करता है आर्टिकल 226 के तहत। वही बंदी प्रत्यक्षीकरण, उत्प्रेषण, परमादेश, ठीक है ना, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा। क्लियर। फिर उसके बाद आर्टिकल 233, ये भी इंपॉर्टेंट है। देखो हमारे संविधान में <clears throat> एक नंबर एक आर्टिकल में संघ के बारे में, मतलब केंद्र के बारे में बता दिया है। बारह नंबर का आर्टिकल राज्य की परिभाषा बताता है। हमारे पूरे संविधान में कहीं पर भी जिला शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है, ठीक, बट यहां पर जिला न्यायालय, जिला न्यायाधीश शब्द का यूज जरूर किया गया है। तो यहीं पर ही जिला शब्द है। कहां पर? जिला, आर्टिकल 233, जिला न्यायालय या जिला न्यायाधीश, ये वर्ड यूज करके मतलब किसका यूज किया गया है? जिला शब्द का यूज। अगर आपसे पूछा कि भारतीय संविधान के किस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 233 में किस रूप में किया गया है? जिला न्यायालय या जिला न्यायाधीश के रूप में किया गया है। अलग से एक जिला वर्ड का यूज किसी आर्टिकल में नहीं है, न्यायालय और न्यायाधीश के रूप में ही जिला शब्द का उल्लेख किया गया है। यह क्वेश्चन आ चुका है पीएससी में, ठीक, क्लियर। तो आर्टिकल 233 किसके बारे में बोलता है? जिला न्यायालय या जिला न्यायाधीश के बारे में। फिर उसके बाद आर्टिकल 239, तो केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासन, केंद्र शासित या इसको बोल सकते हैं संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन, आर्टिकल 239। बस इतने आर्टिकल आपको याद रखने हैं, ठीक है। यहीं से क्वेश्चन है, यहीं से सब कुछ है, ओके, ठीक है, क्लियर। चलो हटाओ, अब आ जाओ एमसीक्यू पर, ठीक। अब अपन एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। तो एमसीक्यू है पहला क्वेश्चन कि विधानसभा के सदस्यों की संख्या के संदर्भ में भारत की सबसे छोटी विधानसभा कहाँ है? दिल्ली, गोवा, सिक्किम, पौंडीचेरी। तो सबसे छोटी विधानसभा है आपकी पौंडीचेरी की, यहां पर 30 है, और सबसे बड़ी है यूपी की, वहां है 403। बाकी किसी को याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक, ओके। सबसे छोटी पौंडीचेरी की तीन है, ए, तीस है, और यूपी की 403, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन लद्दाख के पहले उपराज्यपाल हैं? थुपस्टोन चेवांग, कुसोक बकुला रिनपोछे, क्या क्या नाम रखते हैं, आर के माथुर, जयांग टसरिंग। कभी कभी नाम पढ़ने में बहुत जबान लड़खड़ा जाती है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मनुष्य है, गलती तो होती रहती है, ठीक, ओके। तो इनमें से कौन लद्दाख के पहले उपराज्यपाल रहे? तो लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा कब दिया गया? तो 31 अक्टूबर सन 2019 को, ठीक। और उसी समय आर के माथुर को क्या बनाया गया? वहां का उपराज्यपाल। आर के माथुर जो हैं वो भारत के पूर्व रक्षा सचिव रह चुके हैं, वो मुख्य सूचना आयुक्त भी रह चुके हैं, ठीक है। तो उनको उपराज्यपाल बनाया गया था पहला लद्दाख का, ठीक। और लद्दाख कब बना केंद्र शासित प्रदेश? 31 अक्टूबर 2019 को, ठीक, क्लियर। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के कर्तव्यों को परिभाषित करता है? मैं डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर बता रहा हूं। तो आर्टिकल 167 मुख्यमंत्री के कर्तव्यों को डिफाइन करता है, बाकी किसी काम का नहीं है, ठीक। बाकी तो मैं आर्टिकल आपको बता चुका हूं इससे पहले, बस उतना ही रट लेना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। आराम से क्वेश्चन बनेगा यहां से, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट, राज्य सरकार का कार्यकारी प्रमुख कौन होता है? तो सिंपल सा आंसर है उसका कौन? राज्यपाल। राज्यपाल क्या होता है? राज्य सरकार का कार्यकारी प्रमुख या नाम मात्र का कार्यपालिका प्रमुख होता है, ठीक। उसके बाद स्वतंत्र भारत में राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? पहली महिला राज्यपाल पूछ रहा है। श्रीमती सरोजनी नायडू, श्री सुश्री सुचेता कृपलानी, श्रीमती इंदिरा गांधी, श्रीमती विजयलक्ष्मी पंडित। तो पहली राज्यपाल थी सरोजनी नायडू, ये थी यूपी में, ठीक। 1947 से लेकर के 1949 तक ये क्या बनी थी? राज्यपाल बनी थी यूपी की। इन्हीं की बेटी का नाम है पद्मजा या पद्मजा नायडू, इनकी बेटी है, ठीक, पद्मजा या पद्मजा नायडू नाम है, ठीक है ना, क्लियर। ये लगभग 11 साल तक पश्चिम बंगाल की क्या बनी थी? राज्यपाल बनी थी। सबसे लंबा कार्यकाल था इनका राज्यपाल के रूप में, इनकी बेटी का। मगर पहली राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू थी। कहाँ की? यूपी की, 1947 से 1949 तक, क्लियर। और इनकी बेटी थी पद्मजा नायडू, 11 साल तक वेस्ट बंगाल की क्या बनी थी? राज्यपाल बनी थी। फिर उसके बाद नेक्स्ट, राज्यपाल की शक्ति बताने वाले अध्यादेश का संबंध किस अनुच्छेद से? तो राज्यपाल के अध्यादेश से संबंधित कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल है, मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, आर्टिकल 213 राज्यपाल के लिए अध्यादेश, और भारत के राज्य राष्ट्रपति के लिए 123। जस्ट इसका उल्टा कर दो, एक को सामने ले आओ, दो को बगल में ले आओ, तीन को पीछे ही रहने दो, मतलब एक और दो को बदल दो बस। तो एक 213 राज्यपाल के अध्यादेश से संबंधित है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट, राज्यपाल के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? वह राज्य विधायिका का एक हिस्सा है, वह मृत्युदंड को माफ कर सकते हैं, वह राज्य के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति नहीं कर सकते, उनके पास आपातकालीन शक्तियां नहीं है। बिल्कुल राज्य विधायिका का हिस्सा है, यह भी सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को नियुक्त नहीं कर सकता, यह भी सही है। उनके पास आपातकालीन शक्तियां नहीं है, यह भी सही है। वह मृत्युदंड को माफ कर सकता है, गलत है। मृत्युदंड को माफ करने का अधिकार आर्टिकल 72 के तहत सिर्फ और सिर्फ राष्ट्रपति को है। राष्ट्रपति एकमात्र ऐसा है जो मृत्युदंड को माफ कर सकता है, कंप्लीटली बोल सकता है कि जाइए नया जीवन दान है आपको, ठीक है, चलो ओके। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी।
अब आ जाओ नेक्स्ट, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है? तो आर्टिकल 163, 164, 165, 166। सिंपल है, कौन सा आर्टिकल होगा इसमें आंसर? <clears throat> ठीक, तो आर्टिकल 160, आर्टिकल 164। ठीक, क्लियर। भारत में किसी राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्ति के लिए निर्धारित न्यूनतम आयु सीमा कितनी वर्ष है? 40, 30, 25, 35। तो सिंपल सा है, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए 35 वर्ष। उसके बाद एक औपचारिक दस्तावेज है जिसमें केवल भारत के उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जारी किया गया सरकार के लिए अदालत का एक आदेश होता है। मतलब एक सरकारी दस्तावेज है जिसको सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जारी करते हैं, जो सरकार के लिए क्या होता है, एक आदेश होता है, सरकार के लिए अदालत का एक आदेश होता है। तो क्या कहलाता है वो? बुलावा पत्र, दावा पत्र, दावा, प्रतिज्ञा पत्र, याचिका। तो क्या होती है? एक याचिका होती है। ठीक, उसके बाद ग्यारहवां क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य सरकार का उल्लेख किया गया है? तो राज्य सरकार का उल्लेख कौन से भाग में है? भाग छह में। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में भारत के केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में प्रावधान है? तो भाग कौन सा है वो? आठ। ठीक, राज्यपाल से संबंधित कौन सा कथन सही है पूछा है। ठीक, राज्यपाल की विधायी शक्ति राष्ट्रपति से अधिक होती है। एक्चुअली का थोड़ा सा क्वेश्चन ना गलत है, यहाँ पर क्वेश्चन ये होना चाहिए कि राज्यपाल, क्योंकि मैं ऑप्शन इसको मैं खुद चूज किया, मगर बनने के बाद ना मुझे थोड़ा सा ख्याल आया कि मैंने क्वेश्चन गलत लिखा है, टाइप गलत हो गया मुश्किल गलती से, ठीक है ना, यहाँ पर नहीं होना चाहिए। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? दूसरी गलती है ये, कोई बात नहीं है, गलती माफ कर दो। तीन गलती भगवान माफ करते हैं। भगवान कृष्ण तो क्या नाम है उसका, शिशुपाल की क्या नाम है उसका, था ना कोई जिसका गर्दन काट दिए थे, उसकी तो सौ गलती माफ किए थे भगवान कृष्ण। ठीक है, तो जब भगवान कृष्ण सौ गलती माफ कर सकते हैं, ठीक, तो, तो गलती माफ कर दो मेरी, ठीक है, क्लियर, कोई बात नहीं। ओके, तो राज्यपाल से संबंधित कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं है, क्वेश्चन है कि कौन सा कथन सही नहीं है, ये होगा क्वेश्चन। ठीक है, अब पढ़ते हैं इसको। राज्यपाल की विधायी शक्ति राष्ट्रपति से अधिक होती है। राज्यपाल राज्य का मुख्य कार्यपालिका प्रमुख होता है। राज्यपाल को केंद्र का एजेंट कहा जाता है। राज्यपाल राज्य के मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करता है। ठीक, तो कौन सा सही नहीं है पूछ रहा है ना। ठीक, तो राज्य की विधायी शक्ति, राज्यपाल की विधायी शक्ति राष्ट्रपति से अधिक होती है, हाँ, आर्टिकल 200। राज्यपाल राज्य का मुख्य कार्यपालिका प्रमुख नहीं होता, ठीक, सिर्फ कार्यपालिका प्रमुख होता है और नाम मात्र का होता है, मुख्य नहीं होता। ठीक, मुख्य नहीं होगा, मुख्य तो मंत्रिपरिषद और मुख्यमंत्री हो जाएंगे। क्लियर, तो कौन सा सही नहीं है? दूसरा वाला, तो आंसर इज बी हो जाएगा इसका। ठीक है, ओके, चलो, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति के लिए राज्य विधेयकों को संरक्षित रखता है? तो आर्टिकल 200।
ठीक, 200 के तहत क्या करता है उसको सुरक्षित, 201 में तो भेजता है, 202 आपका क्या है, राज्य का वार्षिक वित्तीय विवरण है। ठीक है, चलो कौन सा कथन गलत है? भारत में आठ भारत में आठ राज्यों में विधान परिषद है, सर्वाधिक विधानसभा सीट उत्तर प्रदेश की है, विधान परिषद के अध्यक्ष का चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है। तो भारत में आठ राज्यों में विधान परिषद है, गलत है। भारत में छह राज्यों में विधान परिषद है। कहां कहां? यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, ठीक, नीचे में आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना। छह राज्यों में क्या है आपका विधान परिषद है, यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तेलंगाना, छह राज्यों में विधान परिषद है। ठीक, आठ में नहीं, तो आंसर क्या आ, कौन सा आंसर हो जाएगा? ए, ये गलत है। ठीक है, राज्य में उच्च न्यायालय के अभिलेख न्यायालय का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय किसमें है? 214 तो आपका हाई कोर्ट है, 215 अभिलेख न्यायालय। फिर केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासनिक प्रमुख कौन होता है? राष्ट्रपति, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त उपराज्यपाल। कौन होगा? राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त उपराज्यपाल, ठीक है ना, जिसको लेफ्टिनेंट जनरल बोलते हैं ना, ठीक। तो ये हो जाता है आ, क्या नाम है, <clears throat> उपराज्यपाल, जो प्रशासनिक प्रमुख होता है कहाँ का, या बोल सकते हैं अपन राजनीतिक प्रमुख, राजनीतिक प्रमुख तो मुख्यमंत्री होगा, सॉरी, अगर मुख्यमंत्री अगर वहां पर है तो, और अगर नहीं है तो कौन हो जाएगा? उप राज्यपाल होगा। जो किसके द्वारा नियुक्त होगा? राष्ट्रपति के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय संघ राज्य पद्धति की विशेषता नहीं है? भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका है, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन किया गया है, संघबद्ध होने वाली इकाइयों को राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व दिया गया है, या संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच एक सहमति का परिणाम है। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ो इसको। निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय संघ राज्य पद्धति की विशेषता नहीं, मतलब जो भारत को राज्यों का संघ कहा गया है ना, उससे संबंधित कौन सा एक विशेषता नहीं है? तो भारत में स्वतंत्र न्यायपालिका है, हाँ सही है। केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन है, हाँ ये भी सही है। संघबद्ध होने वाली इकाइयों को राज्यसभा में असमान प्रतिनिधित्व मिला है, हाँ ये भी सही है, क्योंकि भारत में जितने भी राज्य हैं उन सब में राज्यसभा सीट संख्या सबकी अलग अलग है, कहीं पर 10 है, कहीं पर 13 है, कहीं पर 5 है, कहीं पर 30 है, तो हर जगह राज्यसभा की सीट कैसी है? असमान है। ठीक है, तो तीनों की तीनों सही है। लास्ट वाला बोलता है संघबद्ध, संघबद्ध कहने का मतलब राज्यों का संघ, राज्य संघ का मिलन, ठीक है ना, दोनों को मिलाकर के संघबद्ध बना है।
संघबद्ध होने वाली इकाइयों के बीच एक सहमति का परिणाम है। गलत, एक सहमति के तहत राज्यों को भारत संघ में नहीं मिलाया गया है, ठीक है ना। राज्य कभी भी, अगर सहमति होता तो सहमति को तोड़ सकते थे, तो भारत में राज्य कभी भी केंद्र से अलग नहीं होगा, क्योंकि राज्य क्या है, मतलब केंद्र किससे बना है, संघ किससे बना है, संघ राज्यों का संघ है, मतलब राज्यों से मिलकर के संघ बना है, तो राज्य को यह अधिकार ही नहीं कि वो संघ से क्या हो जाए, अलग हो जाए। अगर सहमति होती तो हो सकते थे अलग, मगर यहां पर सहमति के तहत नहीं किया गया है। ओके, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, डी। क्या हो जाएगा, डी, ये गलत है। ठीक, नेक्स्ट, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक गलत है? गोवा को 1987 में पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ, ठीक। द्वीप खंबात की खाड़ी में एक टापू है, बिल्कुल सही। दमन और दीव को भारतीय संविधान के 56वें संविधान संशोधन द्वारा गोवा से अलग किया गया, बिल्कुल सही। दादर और नगर हवेली वर्ष 1954 तक फ्रांसीसी उपनिवेशिक शासन के अंतर्गत थे, गलत। दमन और दादर नगर हवेली फ्रांसीसी नहीं, पुर्तगाली औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत थे। तो आंसर क्या हो जाएगा, डी, ये गलत है, पुर्तगाली के अंतर्गत थे ये, ठीक है। चलो नेक्स्ट, नीचे दिए गए राज्यों को भारत संघ के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त होने का सही कालानुक्रम कौन सा है? तो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, हरियाणा, नागालैंड, हरियाणा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हरियाणा, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, हरियाणा, ठीक है ना। तो देखो यहां पर <clears throat> 1963, फिर उसके बाद 1966 और 1987, ठीक, ध्यान दो, 1963, 1966 और 1987, क्लियर है, ठीक है, ओके। तो नागालैंड, हरियाणा, सिक्किम और फिर अरुणाचल प्रदेश, तो आंसर क्या हो जाएगा, दिस वन, ओके। 1963 नागा, 1966 हरियाणा और 1987 सिक्किम, फिर उसके बाद अरुणाचल प्रदेश लास्ट में। तो आंसर इज बी, ये हो जाएगा उसका कालक्रम, क्लियर है, ठीक है। चलो, यदि भारत संघ के एक नए राज्य का सृजन करना हो तो संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से किस एक को अवश्य संशोधित किया जाएगा? मतलब भारत में एक नया राज्य बनाना है तो संविधान की जो अनुसूची है उनमें से कौन सी अनुसूची को में संशोधन करना पड़ेगा, ठीक है। ऑप्शन देख लेते हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, पांचवी, ठीक है। तो पहली ही बोलता है भारत राज्यों का संघ, ठीक, और संघ का नाम, क्लियर। तो आंसर इज ए, क्योंकि दो और तीन में तो नए राज्य का, दो में नए राज्यों का प्रवेश है, ठीक, और तीन में नए राज्यों का, सॉरी अनुसूची बोल रहे हैं ना, सॉरी मैं तो आर्टिकल बोल रहा हूं आप लोग को।
आर्टिकल दो, ये तो अनुसूची पूछा है, तो अनुसूची दो क्या है? अनुसूची दो है तुम्हारा क्या चीज? वेतन भत्ते हैं संवैधानिक प्रमुखों के। और अनुसूची तीन क्या है आपका? शपथ है किसका? संवैधानिक प्रमुखों का, ठीक। और अनुसूची चार राज्यसभा की सीटों का बंटवारा। तो ये दो तीनों तो किसी काम के नहीं। पहली अनुसूची संघ राज्य क्षेत्र, ठीक, संघ राज्य क्षेत्र, तो पहली अनुसूची में क्या करना पड़ेगा? संशोधन करना पड़ेगा। और जो आर्टिकल दो और तीन है, तो आर्टिकल दो तो बोलता है भारत में नए राज्यों का प्रवेश, और तीन बोलता है भारत में नए राज्यों का निर्माण, वो आर्टिकल है, ये अनुसूची है, ठीक है। तो पहली अनुसूची के तहत। फिर उसके बाद भारतीय संघ की निम्न दी गई अनुसूचियों में से कौन सी एक राज्य के नामों की सूची तथा उनके राज्य क्षेत्र का ब्यौरा देती है? सेम, थोड़ा सा अंतर है बस, तो आंसर तो सामान्य है इसका, पहली अनुसूची, क्योंकि दूसरी बोलती है वेतन भत्ता संवैधानिक प्रमुखों का, तीसरा बोलता है उनका शपथ, और चौथा बोलता है राज्यसभा की सीटों का बंटवारा। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? केवल एक, जिसमें राज्य के बारे में, राज्य क्षेत्र के बारे में बताया गया है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट, भारत एक संघीय राज्य है, कैसे? स्वतंत्र न्यायपालिका के कारण, शक्ति का केंद्र राज्य और केंद्र में वितरण है, केंद्र की अवशिष्ट शक्ति, वित्त आयोग का गठन। तो भारत एक संघीय राज्य है, कैसे? क्योंकि केंद्र और राज्य का क्या किया गया है, उनमें शक्तियों का बंटवारा किया गया है कि दोनों को अलग अलग अधिकार दिए गए हैं। इसी कारण भारत राज्यों का एक संघ है या इसको संघीय राज्य कहा जाता है, ठीक है। निम्नलिखित कथन कारण है ना, भारतीय संविधान अर्ध सकारात्मक है, कारण भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है और ना ही एकात्मक। ऑप्शन देख लेते हैं, कथन तथा कारण दोनों सही है, कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। कथन तथा कारण दोनों सही है परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। कथन सही है परंतु कारण गलत है, कारण कथन गलत है परंतु कारण सही है। तो पहले तो ये पढ़ लो कथन, ठीक। अब इसको सॉल्व करने का तरीका देखो, भारतीय संविधान अर्ध सकारात्मक है। अर्ध सकारात्मक मतलब ये है कि भारतीय संविधान एकात्मक, भारतीय संविधान एकात्मक और संघात्मक दोनों का मिला जुला रूप है, इसलिए अर्ध है, दोनों का मिक्स है। हाँ, ना तो वो पूर्ण रूप से, क्योंकि कुछ लोग बोलते हैं ना तो पूर्ण रूप से एकात्मक है और ना ही पूर्ण रूप से संघात्मक है। क्लियर? कुछ अधिकार राज्य को है, कुछ अधिकार केंद्र को है, कुछ पूरा का पूरा अधिकार केंद्र को है और कहीं कहीं पर पूरा का पूरा अधिकार राज्य को है। तो इसी कारण एकात्मक और संघात्मक दोनों का मिला जुला रूप है वो, ठीक है। तो अर्ध हो गया, बिल्कुल सही। कारण भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है ना तो एकात्मक, हाँ दोनों सही, ठीक। अब भारतीय संविधान अर्ध सकारात्मक है क्योंकि भारतीय संविधान ना तो संघात्मक है और ना ही एकात्मक, तो यहां पर क्योंकि लगा दो, ठीक, तो जब क्योंकि लग गया तो ये सेंटेंस जम गया, जब सेंटेंस जम गया तो आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा ये। ठीक है, ना तो कंप्लीटली एकात्मक है और ना ही वो कंप्लीटली संघात्मक है। सुप्रीम कोर्ट भी यह बोल चुका है, ठीक है, कि भारत का, भारत जो है वो पूर्ण रूप से संघीय नहीं है। ठीक, ओके, पूर्ण रूप से संघीय नहीं है, इसी कारण ये एकात्मक और संघात्मक दोनों का मिक्स रूप है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन। ठीक है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूटों से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। सुनो, जैसे हर बार की तरह मेरा एक ट्रेंड रहता है कि एक क्वेश्चन का आंसर मैं आपको नहीं बताता, ठीक है। एक बार और एक लास्ट सेकंड लास्ट वीडियो में भी मैंने क्वेश्चन का आंसर आपको नहीं बताया है, मैंने आपको कहा है कि आप उसका आंसर देंगे मुझे, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर भी, क्योंकि देखो तो आप लोग जरूर सोच रहे होंगे सब बड़ा क्वेश्चन हमको छोड़ देते हैं, छोटा क्वेश्चन खुद सॉल्व कर रहे हैं, ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं है। मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा थोड़ा सा मेहनत तो करो, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, ठीक। मैं आंसर बताऊंगा ना, मैं कमेंट्स में जरूर बताऊंगा आंसर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग देंगे कमेंट्स बॉक्स में, थोड़ा हट के पढ़ते हैं ना यार, क्लियर है, ठीक। सामान्यतः देखते हैं तो यूट्यूब में हर पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहा है। अरे क्यों पूरा क्वेश्चन सॉल्व करो, एक क्वेश्चन स्टूडेंट को छोड़ दो, पढ़ रहे हो ना, एक क्वेश्चन का आंसर आप बताओ, तब तो मजा आए। तब जब कमेंट्स बॉक्स में आप लोग के रिप्लाई आएंगे तब तो उसका आंसर देने में बहुत मजा आएगा ना, ठीक है, क्लियर, ओके। तो इसका आंसर आप लोग बताएंगे मेरे को, बड़ा क्वेश्चन है तो भी तो मजा आएगा, छोटा छोटा तो बता ही दोगे तुरंत, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे, ठीक है, बहुत मजा आएगा, क्लियर है। तो इसका आंसर आप लोग देंगे मेरे को, मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूं उसका, फिर आप लोग क्या करेंगे, आंसर बताएंगे मेरे को, ठीक है। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और दिए गए कूट की सहायता से बताइए कि कौन सा सही है। संविधान में यूनियन ऑफ स्टेटस शब्द का प्रयुक्त हुआ है क्योंकि भारतीय राज्यों को अलग होने का अधिकार नहीं। एस के धर आयोग ने राज्य के पुनर्गठन हेतु भाषा के आधार पर, भाषा के आधार की अपेक्षा प्रशासनिक सुविधा को वरीयता दी। पंडित नेहरू, सरदार पटेल और पट्टाभी सीतारामैया की अध्यक्षता में कांग्रेस कमेटी राज्यों के पुनर्गठन में भाषाई आधार के पक्ष में नहीं थी। तो इसका कूट है केवल एक सही, केवल एक और दो सही, केवल एक और तीन सही, उपयुक्त सभी सही। तो इसका आंसर मुझे जो देगा उसको मैं वेरी गुड का रिप्लाई करूंगा, ठीक है, क्लियर है, ओके। तो इसका आंसर आप लोग दोगे, मजा आएगा ना, बहुत मजा आएगा, मजा करके पढ़ेंगे, बहुत मजा आएगा, क्लियर है, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग बताओगे, ओके। तो कंप्लीट अपना, तो एक बार फिर से धन्यवाद बोल दिया जाए, ठीक।
समझ में आया यहाँ तक? ठीक, किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट्स बॉक्स पर जरूर बताएं, क्लियर, ताकि मैं उसके डाउट को क्या कर सकूं, सॉल्व कर सकूं। ओके, ठीक, नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक नए टॉपिक के साथ। तब तक जितना बताया हूं उसको अच्छे से पढ़ो, उसको अच्छे से रीड करो, क्लियर है। और ना समझ में आए, कहीं पर कोई क्वेश्चन में कोई डाउट हो या किसी पॉइंट में कोई आपको डाउट हो तो मुझे कमेंट्स पे ज़रूर बताएं, क्लियर है। ठीक है, फिर मुलाकात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए एंड जाते जाते फिर से आर या पार, पैदल या car. Thank you so much.